आज मैं आपके साथ ये छोटे छोटे gooseberry की recipe share कर रही हूँ। हम लोग तो इसे छोटे आंवले, मीठे आंवले बोलते हैं। आप क्या बोलते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धूप के दिन चल रहे हैं, कितनी भी अच्छी सब्जी बनाओ ज़ुबान को टेस्टी नहीं लगती है। इस खट्टे खट्टे फल की खट्टी मीठी सब्जी बनाएंगे जो थाली के लेफ्ट हैंड साइड रखा जाता है। रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। अस्सलामुअलैकुम। ये gooseberry का पेड़ तो मेरे आंगन में है, मैंने एक बाउल भर के ये gooseberry तोड़ के लाए हैं। चलिए इसे धोकर साफ कर लेते हैं। एक कढ़ाई को पहले से गरम रख लिया है, 2-3 बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल के गरम हो जाने के बाद राई डालेंगे। राई की तड़कने के बाद ज़ीरा डालेंगे। वैसे देखा जाए तो आधा आधा चम्मच डाला है मैंने, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये अचार जैसी सब्जी है ना, इसमें राई ज़ीरा अच्छा भी लगता है। ज़ीरे के तड़कने के बाद ये आंवले डाल लेंगे। वैसे वज़न में देखा जाए तो 250 ग्राम है ये। इसको अच्छे से 1-2 मिनट तक भून लेंगे। इसके बाद बाकी के मसाले डालते हैं। 1 चम्मच हल्दी पाउडर डाला मैंने अभी, 1 चम्मच भरकर लाल मिर्च पाउडर, 3-4 चुटकी हींग डालेंगे। ये अचार जैसी सब्जी है ना, तो इसमें हींग बहुत अच्छा लगता है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। मैंने आंवले धोकर डाले थे तो उसमें से थोड़ा पानी चला गया है। अगर पानी ना हो तो आप 1/4 कप उतना पानी ऐड कर सकते हैं। इसे ढक देंगे, 5 से 6 मिनट तक पकाएंगे, आंवले सॉफ्ट होने तक। ओपन कर लेते हैं। देखिए आंवले हल्के सॉफ्ट हो गए हैं। चम्मच चलाकर देखेंगे नीचे दाग लग गया है क्या। अब इसमें 1 चम्मच भर के राई की दाल डालेंगे। ये बड़े साइज का चम्मच है। अगर आपके पास राई की दाल नहीं है तो आप राई पीस कर भी डाल सकते हैं, पर राई को हल्का भून लेना चाहिए। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद 1/4 कप उतना पानी ऐड करेंगे, मतलब हमारे चाय पीने वाले कप से आधा कप। 1 चम्मच नमक डालेंगे और इसके बाद हमारे चाय पीने वाले कप से पौना कप चीनी डालेंगे और इसे ढक देंगे। गैस के मीडियम फ्लेम पर 5 मिनट तक पकाएंगे। चलिए ओपन कर लेते हैं। ये बन गई हमारी आज की आंवले की खट्टी मीठी सब्जी। आप इसे आंवले का अचार भी बोल सकते हैं। मैंने इसमें मूंगफली, नारियल वगैरह नहीं डाला है। अगर आप वो सब डालकर बनाएंगे तो इसे aanwale ka panchamrit भी बोल सकते हैं। ठंडा होने के बाद एक डिब्बे में भरकर फ्रिज में रख लेंगे तो जब तक ख़त्म नहीं होगा तब तक ख़राब नहीं होगा। और धूप के दिन में ऐसे खट्टे मीठे अचार, सब्जियां अच्छी लगती हैं खाने में। अगर आपके यहाँ ये आंवले मिलते हैं तो आप एक बार ट्राई ज़रूर करना और मुझे फीडबैक देना ना भूलें। आप इसे रोटी के साथ, पराठे के साथ, चावल के साथ खा सकते हैं। चलिए ये वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। मिलते हैं और एक अगली वीडियो में और एक टेस्टी सी रेसिपी के साथ। तब तक इजाज़त दें। अल्लाह आपकी हिफाजत करे, अल्लाह आपका निगहबान रहे। अल्लाह हाफिज़।